साथियों गर्मियां चरम पर हैं और गर्मियों में आपको हर गली चुराहे पर आपको गन्य का रस्ट जूस का ठेला मिलए जाएगा। इस रिपोर्ट को बहुत ही रिसर्च के बाद तैयार किया गया है ये रिपोर्ट आपके लिए खास हो सकती है साथियों गन्य का जूस हमेशा फ्रेश या ताजा पीना चाहिए फ्रिज में रखा हुआ गन्य का जूस पीनी से बचे ये पाचन तंदर को प्रभावित कर सकता है गन्य के जूस के पोशक तत्वों और सौध को बढ़ाने के लिए आप इसमें पुदीना और नीबू का रजबी डर्वा सकते हैं कुछ लोग गन्य के जूस में काला नमक डाल कर पीना भी पसंद करते हैं ताजा गन्य का जूस पीने से शरीर को ठंडक मिलेगी और पाचन में भी सुधार होगा कभी भी देर तक स्टोर किया गया गन्य का जूस नहीं पीना चाहिए क्योंकि गन्य का जूस बहुत चल्दी खराब हो जाता है इसलिए देर में इसे पीने से शरीर को नुकसान पहुंच सकता है गन्य के जूस के फायदों को लेने के लिए इसे हमेशा फ्रेश पीए साथियों अगर आप गर्मी से राहत पानी के लिए गन्य का जूस पीते हैं तो ध्यान रखें कि ज्यादा बर्फ ना डालें क्योंकि बर्फ सीधा आपका गला पकरता है जिसके बाद आपको गले में समस्या हो सकती है ऐसे में गन्य का जूस फायदेमन की जगा नुकसान देह हो सकता है अगर आप नॉर्मल भी गन्य का जूस पी सकते हैं ये आप के लिए काफी ज्यादा फाइदे मन रहेगा साथ ही अगर आप गन्य की जूस का दोगुना फाइदा लेना चाहते हो तो उसमें नीबू डलवा सकते हैं क्योंकि नीबू में मौजूद विटामिन C, कॉलेजन बनाने में मदद करता है एक प्रोटीन जो आपकी स्किन को सहरा देता है नीबू में मौझूद विटामिन सी, फॉलिक एसिट, विटामिन बी और खनीज आपके मुहासे, तेलिये स्किन, ब्लैक हैड्स और रूसी को सुधाने में मददगार है विटामिन सी भी एक शक्तिशाली एंटियोक्सिडेंट है, जो कि आपके सेहत के लिए बेहत फायदेमंद है नीबू के साथ आप पुदेनी का भी सेवन कर सकते हैं पुदेनी की बत्यां एंटियोक्सिडेंट और फाइटो निउट्रियंट से भरपूर होती है और इसमें विटामिन A, विटामिन C और B कॉम्पलेक्स, फॉस्फोरस, केल्शियम और एंटि बैक्टिरियल गुणफ होते हैं यह आइरन पोटेशियम और मैगनीस के समरिद स्रोतों में से एक है जो हीमोगलोबिन के स्तर में सुधार करता है और दिमाग के कारे को बढ़ावा देता है दोस्तों गन्य का जूस तो हर कोई पीता है आप भी पीते होंगे लेकिन सही तरीके से पिया गया गन्य का जूस आपको दोगुना फाइड़ा दे सकता है आज के इस रिपोर्ट में आप ये तो देखी चुके होंगे कि गन्य का जूस आपको कितना फाइदा दे सकता है दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और इसी तरह की जानकारी वाली वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को जरूर सबस्क्राइब करें धैन्यवाद